बोलिए लक्ष्मी गणेश भगवान की जय, बोलिए दुर्गा महारानी की जय। एम नाम वाले लोगों का 2020 का संपूर्ण भविष्य फल, यानी कि जो लोग एम नाम वाले हैं उनका ये आने वाला साल 2020 कैसा रहने वाला है, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। मित्रों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा आपके आर्थिक स्थिति के बारे में, यानी कि आपके इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में, आपके फाइनेंस के बारे में, आपके हेल्थ कंडीशन के बारे में बताऊंगा कि आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपके प्रेम संबंध के बारे में बताऊंगा कि आपकी लव अफेयर कैसी रहेगी, आपके वैवाहिक जीवन के बारे में बताऊंगा कि आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में बताऊंगा कि आपकी फैमिली लाइफ कैसी रहेगी, आपके शिक्षा के बारे में बताऊंगा कि आपकी एजुकेशन कैसी रहेगी। मित्रों, इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको आपके करियर के बारे में, यानी कि आपके कार्य क्षेत्र के बारे में कि कैसा रहेगा, और बताऊंगा कुछ उपाय जिसको करने से जो कुछ हल्का फुल्का बुरा रहने वाला है वो भी चमत्कारिक रूप से सही हो जाए और आपके लिए ये वर्ष वरदान साबित हो। आइए मित्रों, शुरू करता हूं और आपको बताता हूं एम नाम वाले लोगों की 2020 की महत्वपूर्ण भविष्यवाणी। मित्रों, इन सभी का पहले मैं आपको बता देता हूं सारांश, फिर एक एक पॉइंट पर मैं हम मिल करके अच्छे से चर्चा करेंगे। मित्रों, एम नाम वाले लोगों के लिए साल 2020 मिला जुला रहने वाला है, अच्छा रहने वाला है। इस साल एम नाम वालों को जिंदगी में कुछ ऐसे काम मिलेंगे, कुछ ऐसा कर गुजरेंगे जो इन्होंने आज तक नहीं किया और ना ही भविष्य में ये कर पाएंगे। ये साल आपके लिए कुछ नए और अच्छे अवसर लेकर के भी आएगा जिन्हें आप अपनी ओर मोड़ने में सक्षम होंगे। आपके सितारे इस साल आपके पक्ष में हैं, इसलिए आप जिस काम को भी हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। मित्रों, जनवरी जनवरी के अंतिम सप्ताह में शनि आपके छठे भाव में अपनी स्वराशि मकर में प्रवेश करेगा, जिस कारण से आपको कुछ दुख, कष्ट, रोग, पीड़ा का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, राशिफल 2020 के अनुसार इस साल एम नाम वालों के लिए छोटी दूरी की लाभपूर्ण यात्राएं करनी होगी। कम यात्रा और ज़्यादा बेनिफिट, यानी कि कम मेहनत और ज़्यादा फायदा, ऐसा आपको प्राप्त होगा। वर्ष के आरंभ में आप तीर्थाटन भी कर सकते हैं, कुछ आप घूमने टहलने के लिए देवस्थान जैसे कि द्वारिका, वृंदावन, इस प्रकार से बनारस, जो भी देवस्थान है वहाँ पर में आप जा सकते हैं। वहीं कुछ यात्राएं आप समाज के लिए भी कर सकते हैं जिससे समाज को फायदा भी होगा।
अप्रैल से जुलाई के बीच और नवंबर मध्य के बाद आपको विदेश यात्रा का भी योग बन रहा है, क्योंकि इस वक्त विदेश यात्रा का एक अच्छा योग है, आप जा भी सकते हैं जो लोग विदेश से जुड़े हुए हैं। वो काम जिनको लेकर के आप लंबे अरसे से परेशान थे, इस साल निश्चित रूप से सुलझ जाएंगे और आपकी जो मनोकामना है वो निश्चित रूप से इस बार पूरी होगी। इस साल आप कला के क्षेत्र में भी हाथ आजमा सकते हैं। इस साल प्रॉपर्टी लेने की जो योजना बना रहे हैं तो उसके लिए जनवरी से मार्च और मई के मध्य में आप लोन अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ये साल जो है अमन नाम वालों के लिए मील का पत्थर साबित होगा, क्योंकि इस वर्ष आप अपने क्षेत्र में स्थापित होने की उम्मीद कर सकते हैं। ये वर्ष केवल और केवल आपके हाथ में है और जैसे कि पेड़ से आम गिर रहा है और आपको केवल लपकना है, उसको कैच करना है, अपने हाथ में लेना है, बस इतना ही करना है। और यही 2020 आपका जो है इसी प्रकार बीतने वाला है मित्रों। मित्रों, सबसे पहले अब हम बात करेंगे 2020 में आपकी आर्थिक स्थिति की, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी रहने वाली है, आइए आपको बताता हूं। मित्रों, बात करूं 2020 की तो 2020 में M नाम वालों के लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव भरा रहेगा, लेकिन इसके बावजूद भी M नाम वाले लोग इतने साहसी हैं कि वो उसको अच्छा मौका में तब्दील कर लेंगे। इस साल आप ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाने की कोशिश करेंगे और इसमें आपके जो सितारे हैं वो आपको सपोर्ट भी करेंगे, लेकिन खर्चा भी खूब होगा। हाँ, इसलिए आपको आर्थिक मामलों में सोच समझ करके निर्णय लेने की आवश्यकता है। कई बार आपको ऐसा महसूस होगा कि धन खत्म हो रहा है, इसलिए बेवजह खर्च करने से आपको बचना चाहिए, नहीं तो देश की जब आर्थिक स्थिति गड़बड़ा सकती है ज़्यादा पैसे खर्च करने से, तो हम और आप कौन हैं। इसलिए आपको थोड़ा संभल कर चलना होगा। मित्रों, आ, मार्च तक मार्च तक और फिर जुलाई से नवंबर के बीच आपके पास धन का अच्छा स्रोत रहेगा, अच्छे खासे पैसे आप बना पाओगे, बढ़िया इनकम का स्रोत रहेगा आपके पास। मित्रों, आपको इस दौरान पैतृक संपत्ति मिलने की भी संभावना है। हो सकता है तो बाप दादा का जो संपत्ति है उसमें भी आपको कुछ प्राप्त हो जाए। इस वर्ष आपको धन की कोई कमी नहीं रहने वाली है। धन प्राप्ति के लिए आपके कई योग बन रहे हैं। निवेश करने के मामले में भी इस वर्ष आपको काफ़ी अच्छे परिणाम मिलेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत हो, हो जाएगी। इस वर्ष शेयर मार्केट में भी आप अपना किस्मत आजमा सकते हैं। हालांकि इसके लिए आपको जोखिम उठाना पड़ सकता है, लेकिन जोखिम उठाने से पहले किसी अच्छे ज्योतिष से सलाह जरूर ले लें। रिसर्च वर्क भी इस बार आप काफ़ी अच्छा कर सकते हैं, तभी जाकर के आप लाभ की स्थिति में रह पाएंगे। आपकी राशि से धन और लाभ के स्वामी बुध हैं, जो आपकी राशि के स्वामी सूर्य के साथ पंचम भाव में विराजमान है, जहां से सप्तम भाव से लाभ स्थान में देख रहे हैं। सूर्य और बुध की युति से बुधादित्य योग बन रहा है। कुल मिलाकर के आपके ग्रह संयोग इस बार फाइनेंशियल कंडीशन, वित्तीय कंडीशन, इकोनॉमिकल कंडीशन के लिए काफ़ी बढ़िया दिखाई दे रहा है मित्रों।
हो सकता है इस वर्ष आप नए घर, नए वाहन या किसी बड़ी प्रॉपर्टी के खरीदारी भी कर सकते हैं, क्योंकि इसका भी योग बन रहा है। और एम नाम वालों के लिए सितंबर का जो लास्ट महीने, सितंबर का जो लास्ट समय रहेगा, इस समय आपको कम विदेशी कंपनियों, संस्थाओं से भी लाभ मिल सकता है। मित्रों, इस साल आप बड़ी सुगमता से आगे बढ़ेंगे। इस वर्ष आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, क्योंकि इस वर्ष आपके कुंडली में नीच भंग राजयोग की स्थिति भी बन रही है, जिसके कारण से आपके सभी अटके हुए काम पूरे हो जाएंगे। सभी सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी, यानी कि आर्थिक स्थिति आपकी इस वर्ष अच्छी रहने वाली है। आर्थिक स्थिति के बाद जो अब बात आती है, वो बात आती है आपकी हेल्थ की, आपके स्वास्थ्य की। आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, हेल्थ कैसा रहने वाला है, क्योंकि कहा भी गया है बाकी सब अगर ठीक है लेकिन हेल्थ गड़बड़ है तो आपको दिक्कत हो सकती है। मित्रों, बात करूँ आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य के मामले में भी इस वर्ष आपको बढ़िया परिणाम प्राप्त होने वाला है। स्वास्थ्य के मामले में भी आप अच्छा खासा रहोगे। इस वर्ष आपको थोड़ा सा केवल ध्यान रखना है, सितंबर के महीने में वहाँ पर में आपको कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ मौसमी बीमारी जैसे कि सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार इत्यादि आपको परेशान कर सकती है। लेकिन इस वर्ष जो आपको पहले से जो पुराना बीमारी है, अगर आपने प्रयास किया, और मैं जो उपाय बताऊंगा लास्ट में आपको, उस उपाय को अगर आपने किया तो इस वर्ष जो आपको बीमारी परेशान कर रही है कई सालों से, इस वर्ष उसका अंतिम समय हो सकता है, उसके जाने का भी योग बन रहा है। आपको केवल ध्यान रखना है मित्रों कि योगा, व्यायाम ये सब करते रहें, इसी सब से आपका कल्याण रहेगा। आप प्राणायाम करते रहें, कुछ अगर जो यंग हैं जो जिम करना चाहते हैं वो जिम करते रहें। खाने में ज़्यादा तेल मसाला का प्रयोग ना करें, आपके लिए हेल्थ के कंडीशन में भी इस साल बढ़िया समय रहेगा। मित्रों, अब बात करूंगा आपके प्रेम संबंध की, आपके लव अफेयर की, कि आपका लव अफेयर प्रेम संबंध जो है इस वर्ष कैसा रहने वाला है। मित्रों, आपके लिए ये वर्ष कई सारे परिवर्तनकारी समय लेकर के आ रहा है। जिनको जीवन साथी नहीं मिला है, हो सकता है इस वर्ष जीवन साथी मिल जाए। जिनका रिश्ता टूटने वाला है, हो सकता है कि रिश्ता टूटते टूटते बच जाए। और आप हो सकता है कि एक नए प्रेम संबंध में भी बढ़ सकते हैं जिसके पास लव पार्टनर नहीं है। कुल मिलाकर के देखा जाए तो प्रेम संबंध के लिए ये समय मिला जुला करके ठीक रहने वाला है। इस साल अपने प्रेम जीवन में आप थोड़े से अशांत अनुभव कर सकते हैं, थोड़े से संतुष्टि आपको कम मिलेगी। अगर आप प्रेम जीवन को या प्रेम जीवन में खुद को ज़्यादा अहमियत देने की कोशिश करेंगे तो आपके हाथ सिर्फ और सिर्फ नाकामी ही लगेगी। इसलिए आपको ये सलाह दी जाती है कि आप प्रयास करें कि प्रेम जीवन, प्रेम पर में कम ध्यान दें, क्योंकि इस मामले में आप थोड़े से इस साल कच्चे पड़ सकते हैं। इस साल आपको थोड़ी सी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। इसलिए लव अफेयर के मामले में आपको बड़ा संभल करके चलना होगा, नहीं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, बात करूँ तो मैं कहूँगा कि इस वर्ष आपके प्रेम संबंधों में आपको उतावलापन नहीं दिखाना चाहिए। इस वर्ष के अंत में आपके जीवन का परिवर्तनकारी समय रहेगा और आप अपने प्रेमी के साथ कुछ रोमांटिक पल भी बिताएँगे। इस दौरान हँसी और गम के मौके भी आएँगे, लेकिन ये वक्त प्यार में डूबने का होगा। जनवरी से मार्च जनवरी से मार्च और जुलाई से नवंबर तक का समय प्रेम जीवन के लिए अनुकूल रहेगा। इस दौरान कुछ प्रेमी जोड़े शादी के बंधन में भी बंध सकते हैं। जिनकी शादी नहीं हुई है, जो लव अफेयर जिनका चल रहा है, वो शादी के बंधन में भी इस वर्ष बंध सकते हैं। मित्रों, प्रेम जीवन के बाद जो अब बात आती है, वो बात आती है आपके वैवाहिक जीवन की। आपका वैवाहिक जीवन यानी कि आपका मैरिड लाइफ जो है वो कैसा रहने वाला है। मित्रों, बात करूँ आपके मैरिड लाइफ की तो आपके मैरिड लाइफ, आपके मैरिड लाइफ में मित्रों, आपके मैरिड लाइफ में कई सारे कई सारे पॉजिटिव पक्ष इस बार आपको देखने को मिलेंगे। इस वर्ष आप अपनी रोमांटिक लाइफ का सुखमय आनंद लेंगे। रिलेशनशिप के मामले में आप स्वयं को सौभाग्यशाली महसूस करेंगे। हालाँकि ऐसा नहीं है कि आपके लिए यह खुशियाँ बरकरार रखना चुनौतीपूर्ण नहीं होगा। निश्चित रूप से आपको एक चुनौती का सामना करना पड़ेगा। आपकी लड़ाई स्वयं अपने आप से ज़्यादा रहेगी। अपने प्रेम जीवन को, अपने वैवाहिक जीवन को खुशहाल बनाए रखने के लिए आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। छोटी-छोटी बातों पर बिगड़ने की बजाय छोटी-छोटी बातों पर या छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। विशेषकर अपने पार्टनर की भावनाओं को समझें, साथ ही उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करें। आपकी राशि के सप्तम भाव में शनि विराजमान है इस वर्ष। इसके लिए आपको थोड़ी सी वैवाहिक जीवन में परेशानी आ सकती है, इसलिए संभल करके रहें। वर्ष की शुरुआत में वर्ष की शुरुआत में आपको जीवन साथी का भरपूर सहयोग मिलेगा और विवाहित जातकों के लिए भी विवाह योग्य समय बन जाएगा और प्रेम संबंधों में मधुरता भी आएगी। मित्रों, मई माह के दूसरे सप्ताह के बाद शनि बकरी होने जा रहा है, जिसके कारण से दाम्पत्य जीवन में भावनात्मक रूप से आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं। विशेषकर लाइफ पार्टनर की सेहत को लेकर के आप चिंतित दिखाई दे सकते हैं। कुछ समय पश्चात गुरु बकरी होगा, जिसके कारण से आपका फिर समय जो है सकारात्मक हो जाएगा। मित्रों, सितंबर माह में आपकी रोमांटिक लाइफ में चल रही परेशानियाँ खत्म होने की उम्मीद दिखाई दे रही है। इस कारण से माह के अंत में ग्रहों का काफ़ी उठापटक है और इसके बाद आपको अच्छी खबर मिलेगी। सितंबर के बाद का समय आपके लिए रोमांटिक लाइफ के लिए बढ़िया रहने वाला है। मित्रों, मैरिड लाइफ के लिए अच्छा रहेगा। मैरिड लाइफ के बाद जो बात आती है वो बात आती है आपके फैमिली लाइफ की, यानी कि आपके पारिवारिक जीवन की। आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहने वाला है, आइए आपको बताता हूँ। मित्रों, बात करूँ आपके पारिवारिक जीवन की, पारिवारिक राशिफल की, तो पारिवारिक राशिफल 2020 के अनुसार नया साल आपके पारिवारिक जीवन में कई सारी खुशियाँ लेकर के आएगा। ये खुशी वर्ष के नाम से आप इसको जानेंगे।
इस वर्ष आपके परिवार में किसी नए सदस्य के आगमन की प्रबल संकेत भी मिल रहे हैं। जो विवाहित जातक पिछले लंबे समय से संतान प्राप्ति की कामना रखते हैं, उनकी दुआ हो सकता है तो इस वर्ष कबूल हो जाए। और विवाहित जातकों के लिए विवाह के योग बन रहे हैं, जिससे वे अपने पारिवारिक जीवन की नींव भी रख सकते हैं। परिजनों का अपेक्षाकृत सहयोग आपको इस वर्ष मिलने के आसार हैं। हालांकि शुरुआती शुरुआती दिनों में पिता या पितातुल्य किसी व्यक्ति के साथ आपके वैचारिक कुछ मतभेद भी हो सकते हैं। मातृपक्ष से आपको पूरा सहयोग मिलने के आसार हैं। आपकी राशि से आपकी राशि से आपकी राशि से कुछ कुटुंब आपके दुश्मन भी बन सकते हैं, क्योंकि कुछ कुटुंब ऐसे होंगे जो आपको परेशान करने का भी प्रयास करेंगे, लेकिन आपको घबराना नहीं है। आपके लिए जो है कुछ परिवार के लोग ऐसे भी होंगे जो पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे। आप भी अपने परिजनों का खुल करके सपोर्ट करेंगे। इस वर्ष संतान पक्ष से आपकी उम्मीद पूरी होगी। उनकी आ, किसी उपलब्धि से आप पूरा परिवार गौरवान्वित हो सकता है और आपके घर परिवार में सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी के संकेत नजर आ रहे हैं। इससे निश्चित तौर पर आपके पारिवारिक जीवन में हर्ष एवं खुशी का माहौल बना रहेगा। मई माह में आपको परिवार के सहयोग की जरूरत पड़ सकती है। दरअसल इस समय गुरु और शनि दोनों बकरी हो रहे हैं, इसलिए विवाहित जातकों को इस समय थोड़ा सा सावधानी रख करके चलना होगा, नहीं तो पारिवारिक स्थिति डमाडोल हो सकती है और आप दोनों के बीच कुछ परेशानी भी आ सकती है, इसलिए थोड़ा संभल करके चलना जरूरी होगा। मित्रों, कुल मिलाकर के इस वर्ष आपके लिए पारिवारिक स्थिति के मामले में समय बढ़िया रहने वाला है। थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, लेकिन समय बढ़िया रहेगा। पारिवारिक स्थिति के बाद जो अब बात आती है वो बात आती है आपके शिक्षा व्यवस्था की, आपकी एजुकेशन की। आपका एजुकेशन कैसा रहेगा आइए बताता हूँ। मित्रों, बात करूँ आपके शिक्षा की तो शिक्षा के क्षेत्र में भविष्य कथन 2020 के अनुसार ये साल सिंह के समान आपको आगे ले जाएगा और जैसा शेर चलता है वैसे एम नाम वाले लोग आगे बढ़ेंगे और विद्यार्थी के झुंड में ऐसे रहेंगे एम नाम वाले लोग जैसे कि पता चलेगा कि केवल वही है, बाकी सब तो निचला ग्रेड का दिखाई देगा। शुभ फलदायक रहने वाला है। प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने वाले एम नाम वाले जातकों को, लोगों को इस साल सफलता मिलने की संभावना है। साल की शुरुआत से मार्च के अंत तक आप शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। मार्च से जून के अंत तक का समय शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव के योग भी बना रहे हैं। वे लोग जो उच्च शिक्षा के लिए विदेश जाना चाहते हैं इस दौरान जा सकते हैं। जुलाई से नवंबर के अंत तक का समय शिक्षा के लिए पुनः अच्छा समय रहेगा और इस दौरान आप कई सारी नई उपलब्धियों को प्राप्त करेंगे। मित्रों, मित्रों, जो लोग कानून यानी कि law, electronics, hardware, social service, company secretary और सेवा प्रदाता की क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए ये वर्ष चमत्कारिक साबित होगा। वो लोग इस वर्ष निश्चित रूप से सफलता प्राप्त करेंगे। ये साल शिक्षा के लिहाज से एम नाम वाले लोगों के लिए स्वर्णिम अवसर लेकर के आ रहा है। शिक्षा के बाद जो बात आती है मित्रों, वो बात आती है आपके कार्य क्षेत्र की। आपका कार्य क्षेत्र, आपका कैरियर कैसा रहने वाला है, आइए आपको बताता हूँ। बात करूँ आपके कैरियर की तो मित्रों, एम नाम वालों जातक के लिए कैरियर राशिफल 2020 के अनुसार नव वर्ष अपने आप को साबित करने वाला साल होगा। इस वर्ष आप उमंग और उत्साह से भरे रहने वाले हैं। बूत अपने बलबूते पर, अपने प्रतिद्वंदियों पर अपना दबदबा कायम रखेंगे और इस वर्ष कार्योन्नति के योग आपके लिए बन रहे हैं। जो लोग नौकरी शुदा हैं, एक शादीशुदा होता है और एक नौकरी शुदा शब्द का प्रयोग कर रहा हूं मैं। जो लोग नौकरी शुदा जातक के लिए उनके कद, पद और वेतन में वृद्धि की प्रबल संभावनाएं हैं। जो जातक कुछ नया शुरू करना चाहते हैं उनके लिए भी यह वर्ष काफ़ी सफलतादायक रहने की उम्मीद की जा सकती है। विशेषकर आयरन, इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन एवं टेक्नोलॉजी के फील्ड में आप अच्छा खासा लाभ कमा सकते हैं। वर्ष की शुरुआत से ही आपके लिए मान सम्मान और प्रतिष्ठा के योग बन रहे हैं। दरअसल आपकी राशि में या राशि के स्वामी सूर्य वर्ष कुंडली में आपकी राशि के पंचम भाव में बुध के साथ विराजमान है, इसलिए बुधादित्य योग भी बन रहा है। हालांकि उनके साथ गुरु, शनि और केतु भी पंचम भाव में मौजूद रहेंगे, लेकिन बावजूद इसके थोड़े बहुत उतार चढ़ाव के पश्चात यह वर्ष आपके लिए बहुत उन्नति लेकर के आएगा। मित्रों, जहां तक हो सके अपने पिता का और अपने सीनियर्स से अच्छे संबंध बना करके रखें तो आपके लिए बढ़िया रहेगा और आपकी जो आपकी परेशानियों में इजाफा होगी उसको ये लोग कम करेंगे। लेकिन यह आ, आपके लिए एक सलाह है कि मेहनत से पीछे ना हटें। अगर आप इस वर्ष मेहनत करेंगे तो आप सफलता के बुलंदी को छू सकते हैं। मित्रों, कार्य क्षेत्र के बाद जो अब बात आती है वो बात आती है आपके लिए किए जाने वाले उपाय की, कि आपको ऐसा क्या उपाय करना है जिससे इस वर्ष को आप और भी चमत्कारिक वर्ष बना सकें। मित्रों, इस साल अगर आप समस्याओं से मुक्ति पाना चाहते हैं और उन्नति के मार्ग पर अग्रसर होना चाहते हैं तो पूरे साल आपको रोज सूर्योदय के सूर्योदय से पहले उठें और नग्न आंखों से उठते हुए उगते हुए सूरज के रक्तिम वर्ण के दर्शन करें। यानी कि उगते हुए सूरज का आपको डेली दर्शन करना है रोज। इसके बाद आपको नहा करके तांबे के पात्र में लाल रंग के फूल और लाल कुमकुम मिला करके जल को भगवान सूर्य को आप अर्घ दें।
इससे भी अगर आप ज़्यादा कर सकते हैं और धर्म कर्म से जुड़े हुए हैं, संस्कृत का थोड़ा बड़ा नॉलेज है, तो आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये वर्ष आपके लिए चमत्कारिक साबित होगा और आपने अभी तक जीवन में ऐसा वर्ष नहीं जिया होगा जैसा वर्ष इस वर्ष आप जियोगे। तो मित्रों यही थी, थोड़ी वीडियो लंबी हुई लेकिन बात तो पूरी बतानी होगी ना। तो एम नाम वाले लोगों का 2020 का भविष्यफल, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपके लिए बेनिफिशियल साबित अवश्य हुई होगी। अगर वाकई कुछ ऐसा है तो आप इस वीडियो को करें लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।